हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम एक हास्य कविता पढ़ने वाले हैं। कविता का नाम है इधर उधर और उसके लेखक हैं डॉक्टर रमेश मिलन। बच्चों, ये जो हास्य कविता है ना, ये इन दोनों बच्चों के ऊपर है। ये जो दो बच्चे हैं, इसका नाम है इधर, ये है उधर। ये दोनों बच्चों खाने के प्रति बहुत लालची स्वभाव है। इन्हें जो भी मिलता है ये लोग फटाफट खा लेते हैं, बिना सोचे समझे कि अगर हम ज़्यादा खाएंगे तो क्या होगा, इसकी कोई फिक्र नहीं करते हैं और जो भी मिलता है वो खाते जाते हैं। तो चलो बच्चों, आज हम अपनी कविता इधर उधर हास्य कविता में हम देखते हैं कि आखिर में ज़्यादा मिठाई खाने के कारण इन बच्चों के साथ क्या-क्या होता है। ठीक है बच्चों, तो चलो हम अपनी कविता शुरू करते हैं। इधर उधर दो भाई पेटू पहुंच गए ननिहाल, हलवा लड्डू गरम जलेबी खूब छके तरमाल। उछल इधर ने कूद उधर ने रबड़ी खूब उड़ाई, पानी पूरी गरम समोसे लस्सी और नरम मलाई। रसगुल्ले बर्फी खाकर हुए नगाड़े पेट, बड़े दर्द के ढोल धमाके, बजे दर्द के ढोल धमाके, गए वहीं पर लेट। देख डॉक्टर को दोनों में मच गई मारा मारी, इधर को पकड़ा उधर को जकड़ा, सुई लगाई भारी। कान पकड़कर इधर उधर अब बोले राम दुहाई, है जी का जंजाल मिठाई समझ हमें अब आई। है जी का जंजाल मिठाई समझ हमें अब आई। चलो बच्चों, अब हम इस कविता का अर्थ भी देखते हैं। इधर उधर दो भाई पेटू पहुंच गए ननिहाल, हलवा लड्डू गरम जलेबी खूब छके तरमाल। बच्चों, ये जो दो बच्चे हैं ना, इसका नाम है इधर और इसका नाम है उधर। ये दोनों भाई हैं और ये लोग बहुत पेटू है। पेटू हम किसे कहते हैं? जो बहुत खाता है, जो खाने के प्रति लालची होता है, जो मिले उसे खा लो, जो मिले उसे खा लो। तो ये दोनों बच्चे, इन्हें कुछ भी मिलता है खाने के लिए तो फटाफट बिना सोचे समझे खा लेते हैं। तो एक दिन ये दोनों बच्चे अपने ननिहाल जाते हैं। ननिहाल अर्थात नानी का घर। तो सभी बच्चों को नानी के घर में जाना बहुत पसंद होता है। वैसे ही ये इधर उधर ये दोनों अपनी नानी के घर जाते हैं। तो नानी के घर जाते हैं तो नानी हलवा, लड्डू, गरम जलेबी सब ला कर देती है। तो ये बच्चे फटाफट फटाफट सब खा लेते हैं। अब देखते हैं आगे। उछल इधर ने कूद उधर ने रबड़ी खूब उड़ाई, पानी पूरी गरम समोसे, लस्सी और नरम मलाई। पहले उन लोगों ने हलवा, लड्डू, गरम जलेबी ये सब पूरा खा लिया। उसके बाद उन लोगों ने रबड़ी भी बहुत खाई, फिर पानी पूरी, गरम समोसे, लस्सी और नरम नरम मलाई भी खाई। बच्चों, ये जो रबड़ी होता है ना, ये भी मिठाई का एक प्रकार है। दूध को हम बहुत ज़्यादा गाढ़ा कर देते हैं, फिर वो रबड़ी बन जाता है। और रबड़ी के साथ ना बच्चों जलेबी खाओ, बहुत अच्छा लगता है। हाँ, फिर इधर उधर क्या करते हैं, रबड़ी भी खा लेते हैं, पानी पूरी भी खा लेते हैं, समोसा भी खा लेते हैं, लस्सी भी पी लेते हैं और नरम नरम मलाई भी खा लेते हैं। रसगुल्ले बर्फी खाकर हुए नगाड़े पेट, बजे दर्द के ढोल धमाके, गए वहीं पर लेट। बच्चों, ये दोनों बच्चे इधर उधर बिना सोचे समझे इन्होंने लड्डू खाया, हलवा खाया, गरम जलेबी खाई, फिर उसके बाद इन्होंने रबड़ी भी खा लिया, पानी पूरी भी खा लिया, गरम समोसे भी खाए, लस्सी पिए, नरम मलाई खाए और ये सब खाने के रसगुल्ले खाए, बर्फी खाए। और ये सब खाने के बाद इनका पेट देखो नगाड़े की तरह हो गया और इनके पेट में बहुत दर्द होने लगा और दर्द के मारे वो बच्चे वहीं पर लेट गए। कोई भी चीज़ बच्चों, अगर हम हद से ज़्यादा खाते हैं तो वो हमें नुकसान देता है। हर चीज़ हमें थोड़ी थोड़ी खानी चाहिए, एक साथ बहुत सारा चीज़ नहीं खाना चाहिए, उससे नुकसान होता है। जैसे इन दोनों बच्चों ने बहुत सारी मिठाई इधर उधर ने बहुत सारी मिठाई एक साथ खा ली, बाद में क्या हुआ, इनका जो पेट है ये नगाड़े की तरह हो गया। नगाड़ा बच्चों बड़ा ढोलक होता है ना जो शादी वादी में बजाते हैं, वैसे ही इनके पेट नगाड़े की तरह ढोलक की तरह हो गए और इनके पेटों में बहुत दर्द होने लगा और ये दोनों बच्चे जमीन पर लेट गए, वहीं पर लेटे। आगे देखते हैं। देख डॉक्टर को दोनों में मच गई मारा मारी, इधर को पकड़ा उधर को जकड़ा, सुई लगाई भारी। जब ये बच्चे इतना सारा खा के इनके पेट में दर्द होने लगा तो ये जमीन पर लेट गए। तो इनके घर के लोग आए और बच्चों को ऐसे देखकर इन्होंने क्या किया, डॉक्टर को बुलाया। और जैसे ही इधर उधर ने डॉक्टर को देखा तो ये लोग इधर उधर भागने लगे, क्योंकि इनको समझ में आ गया कि डॉक्टर अंकल अभी हमको सुई लगाएंगे और सुई से तो सभी को डर लगता है। तो ये लोग इधर उधर भागने लगे। तो दोनों भाइयों को पकड़कर डॉक्टर ने सुई लगाई। कान पकड़कर इधर उधर अब बोले राम दुहाई, है जी का जंजाल मिठाई समझ हमें अब आई। जब सुई लग गई और वो लोग ठीक हो गए, उसके बाद दोनों बच्चे इधर उधर ने कान पकड़कर माफ़ी मांगी, बोले कि अब हमारी समझ में आ गया है कि ज़्यादा मिठाई खाना अच्छी बात नहीं है, कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, वो जी का जंजाल बन जाती है। कोई भी चीज़ बच्चों हम अति करेंगे तो वो हमें नुकसान देता है। अगर हम थोड़ा थोड़ा खाएंगे तो हमें कोई तकलीफ़ नहीं होगी, लेकिन अगर आप इधर उधर की तरह सब चीज़ फटाफट खाते रहोगे, लड्डू भी खाया, गरम जलेबी भी खाया, हलवा भी खाया, समोसा भी खाया, पानी पूरी, समोसे, रगड़े, ये सब एक साथ खाओगे तो क्या होगा, पेट में दर्द चालू हो जाएगा। तो बच्चों, इस हास्य कविता से आपको क्या समझ में आया?
कि हमें लालच नहीं करना चाहिए, थोड़ा थोड़ा ही खाना चाहिए। अगर ज़्यादा खाओगे तो जैसे इधर उधर के पेटों में दर्द होने लगा, ठीक आपको भी होगा। तो इस हास्य कविता से हमें सीख मिलती है कि हमें किसी चीज़ की अति नहीं करना चाहिए, कोई भी चीज़ हमें एक साथ ज़्यादा नहीं खानी चाहिए। देखो ये दोनों बच्चे इधर और उधर हाथ पकड़कर कान पकड़कर माफ़ी मांग रहे हैं कि हमसे गलती हो गई है, अब हमारी समझ में आ गया है कि ज़्यादा मिठाई खाने से वो जी का जंजाल बन जाती है और हमें तकलीफ देती है। तो चलो बच्चों, हमारी कविता समाप्त हो गई है, अब हम स्वाध्याय करते हैं। शब्दों की अंताक्षरी खेलो। हमें शब्दों की अंताक्षरी खेलना है। बच्चों, मैं आप लोगों को शब्दों की अंताक्षरी खिलाती थी ना स्कूल में, वही अंताक्षरी यहाँ पे है। जैसे खेत, तो लास्ट अक्षर क्या आया? त। तो ता से शुरू होने वाले अक्षर हम देखेंगे, तारा। अभी लास्ट अक्षर क्या है? रा। तो रा से शुरू होने वाले शब्द रानी। लास्ट अक्षर नी है, नी से नीला। अब ला का लास्ट अक्षर बताओ, नीला का लास्ट अक्षर क्या है? ल। ये ला है ना, तो ला से क्या आएगा? लड्डू। तो यहाँ पे हम लिख देंगे लड्डू। अभी इधर उधर ने लड्डू खाए थे ना, तो हमने यहाँ पे लड्डू लिख दिया। तो लास्ट में क्या आया? ड। तो ड से क्या लिखेंगे हम, बताओ कोई शब्द, कौन बताएगा? डमरू। तो हमने यहाँ पे लिख दिया ड म रू। लास्ट में क्या आया? र। रा से एक अक्षर का नाम बताओ, रा से क्या आएगा? राम। फिर माँ, माँ से मछली। फिर आया ल, ल से लट्टू। इसी प्रकार आप लोग अपनी अंताक्षरी खेलते जाइए। और ये जो अंताक्षरी है बच्चों, ये आप अपने घर में अपने मम्मी पापा भाई बहन के साथ भी खेल सकते हो, क्योंकि अभी हमें ज़्यादा बाहर नहीं जाना है, तो हम अपने घर वालों के साथ भी अंताक्षरी खेल सकते हैं। दूसरा, लय युक्त शब्दों को सुनो और समझो। चूड़ियों, चूड़ियों की खनखनाहट। जब हम बहुत सारी चूड़ी हाथ में डालते हैं ना बच्चों, तो उसमें से आवाज आती है खनखनाहट की। हवा की आवाज कैसी होती है? सरसराहट। जब हवा तेज चलती है ना, तो उसकी आवाज होती है सरसराहट।
पत्तों की, जब हवा तेज चलती है तो जो पेड़ों के पत्ते होते हैं ना, तो उनमें आवाज आती है खड़खड़ाहट। बादलों की आवाज कैसी होती है? गड़गड़ाहट। पायल की आवाज छम छम। जब रात में सब सोए रहते हैं और कोई पायल पहन के चले तो उसकी आवाज बहुत तेज सुनाई देती है, छम छम छम। पानी की आवाज कैसी होती है? कल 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 कल। अब तीसरा, दिए गए वर्णों को वर्णमाला के क्रम से लिखकर पढ़ो। तो पहला त्र, फिर श्र, फिर ज्ञा, फिर छ। तो सबसे पहले क्या आएगा बच्चों? छ आएगा। छ से क्षत्रिय। फिर उसके बाद क्या आएगा बच्चों? त्र आएगा। ये देखो त्रिशूल। फिर इसके बाद क्या आएगा बच्चों? ज्ञा, ज्ञा से ज्ञानी बाबा। और सबसे आखिरी में आएगा श्रवण। ठीक है, आपको भी इसी प्रकार लिखना है बच्चों। चौथा, सोचो और लिखो। बच्चों ये जो चित्र दिखाई दे रहा है आपको, ये एक वाद्य है। इसका नाम क्या है? यस, तबला। तबला का त यहाँ पे लिखा है, तो हम बीच में क्या लिख देंगे? ब। त ब ला, क्या बन गया? तबला। ता लिखा हुआ है और ला लिखा हुआ है, हमने बीच में बा लिख दिया है। अभी देखो ये सीधे में है बच्चों, ये कौन सा फल है? तरबूज। ता लिखा है, ता के बाद क्या आएगा? र, र, फिर बू और फिर ज, तरबूज। आप लोगों को पसंद है? मुझे तो बहुत पसंद है, मेरे बच्चे भी तरबूज बहुत खाते हैं। मुझे पता है आप लोगों को भी बहुत पसंद है। ये कौन सा चित्र है? जहाज। अभी देखो यहाँ पे हा और जो लिखा है हाज, तो हमें आगे क्या लिख देंगे? ज। तो क्या हो गया? जहाज। तो बच्चों इसी प्रकार आपको भी अपने बुक में लिखना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। पांचवा, सब्जियां खाने का महत्व माँ से जानो और बताओ। सबसे पहले बच्चों आप मुझे ये बताइए कि आप लोग सब्जी खाते हो कि नहीं खाते हो? खाते हो ना? हाँ।
सब्जी खाना बच्चों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सब्जी से हमें बहुत सारे विटामिन्स मिलते हैं, प्रोटीन मिलता है, फाइबर मिलता है। और अगर हम भाजी नहीं खाएंगे तो हमें ताकत कैसे मिलेगी बच्चों? भाजी तो खाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर देखो किसी दिन मम्मी दाल चावल रोटी बनाए, भाजी ना बनाए, तो हमें खाना खाने में मज़ा भी नहीं आता है। बिना भाजी के तो खाना भी अच्छा नहीं लगता है। भाजी में भी बच्चों दो प्रकार होता है। एक भाजी होती है जिसे हम कच्ची खा सकते हैं, जैसे हम सलाद के रूप में खाते हैं ना, मूली है, गाजर है, पत्ता गोभी है, खीरा है, ककड़ी है, ये सब हम कच्चा भी खा सकते हैं सलाद के रूप में। और बहुत सारी भाजियां होती है जिसे मम्मी पकाकर खिलाती है, जैसे पालक है, मेथी है, सेम की फली है, गवार, पत्ता गोभी, फूल गोभी, मटर, बैगन, तूरी, लौकी, मेथी, कितनी सारी भाजी है। तो हर भाजी का बच्चा अपना अपना महत्व है। पत्तेदार भाजी खाने से अलग विटामिन्स मिलते हैं, तो इसलिए हमें सारी भाजी खाना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। तो आप लोग कौन कौन सी भाजी खाते हो वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। भाजी खाना बहुत अच्छी बात है, उसमें बहुत सारे विटामिन्स रहते हैं। और जो आप लोग जो जो भी भाजी खाते हो वो सब मुझे कमेंट करके बताइए, और जो मेरे बच्चे हैं वो मुझे व्हाट्सएप पे भेज देंगे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। मिठाइयों के नाम बताओ। आप लोग मिठाई खाते हो तो मिठाइयों के नाम बताओ। अभी जैसे इधर उधर ने मिठाई खाई थी, लड्डू, गरम जलेबी, रबड़ी, रसगुल्ला, बर्फी और गुलाब जामुन, बहुत सारी मिठाइयाँ होती है। तो आपको जो पसंद है वो सारी मिठाइयों के नाम मुझे लिख कर बताइए, ठीक है। आगे देखते हैं। दूध से बनने वाले पदार्थों के नाम बताओ। तो बच्चों जो पदार्थ दूध से बनते हैं आप मुझे उसके नाम बताइए। दूध से मैंने आपको पढ़ाते समय बताया था रबड़ी, ये देखो ये रबड़ी जो मिठाई ना, कहाँ गई रबड़ी हमारी, ये रबड़ी दूध से ही बनाई जाती है। और दूध से क्या बनाते हैं वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए, मुझे तो पता है, लेकिन अभी आप मुझे बताइए कि आपने दूध से बनने वाले कौन कौन से पदार्थ खाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों हमारी ये पाठशाला समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। और अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले बच्चों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल हम नए पाठ के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बच्चों।